So Beyblade X episode 9 and 10 आ चुके हैं। काइंड ऑफ तुम इन्हें फिलर एपिसोड कह सकते हो, बट ये स्टोरी के उस पार्ट को एक्सप्लोर करते हैं जिस पार्ट को मांगा में एक्सप्लोर नहीं किया गया था, यानी कि एक जीतेगा तो दूसरा हारेगा। सो इसलिए hello everyone and welcome back to another Beyblade X episode breakdown video. And आज की इस वीडियो में मैं ब्रेकडाउन करने वाला हूं Beyblade X episode 9 and 10 का। साथ ही साथ हम इन दोनों एपिसोड्स के सभी हिडन डिटेल्स एंड रेफरेंसेस को भी डिस्कस करेंगे। एंड वैसे मैंने अपना एक व्हाट्सएप चैनल भी बनाया है जहां पर मैं कुछ एक्सक्लूसिव कॉन्टेंट एंड बहुत सारी बेब्लेड मीम्स अपलोड करने वाला हूं, तो अगर तुम इंटरेस्टेड हो तो मेरे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन जरूर करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एंड अब जबकि मैंने तुम्हें ये सब बता दिया है तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलो अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, पहले ब्रेक डाउन कर लेते हैं एपिसोड 9 को। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में बर्ड चिल्ला रहा होता है अपने पिछले बैटल के रिप्ले को देखकर, क्योंकि वो उस बैटल को बहुत ही ज्यादा बुरी तरीके से आ रहा था। तो इसलिए मेडन कहती है कि हेलसाइथ के स्टैट्स के हिसाब से उसे राइनो हॉर्न को हरा देना चाहिए था, बट देखकर लगता है कि तुमने अभी भी हेलसाइथ को पूरी तरीके से मास्टर नहीं किया है। एंड इसलिए कोरुसु कहता है ठीक है बर्ड, हम तब तक ट्रेनिंग करेंगे जब तक तुम हेलसाइथ को मास्टर करके जुगैनिक के सभी मेंबर्स को हराने लायक नहीं बन जाते। फिर बेचारा ताइशो बड़ा डरते हुए कहता है कि इसमें कितने साल लगेंगे, तो इसलिए मल्टी बर्ड से उसका बैटल पास मांगती है ताकि वो उसका यूज करके बर्ड के लिए एक strict and efficient training plan बना सके। बट सिंस बर्ड को बैटल पास के बारे में घंटा कुछ नहीं पता होता है, अरे भाई इसे प्रो किसने बना दिया, तो इसलिए मल्टी एक्सप्लेन करती है कि बैटल पास एक डिवाइस होता है जिसे लॉन्चर के ऊपर अटैच किया जाता है ताकि ब्लेडर का सारा डाटा रिकॉर्ड किया जा सके, जैसे कि उसकी लॉन्चिंग पावर क्या है, वो अपने बेब्लेड को कितनी बार लॉन्च कर चुका है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब वैसे तो बर्ड सिर्फ तेरह साल का है, लेकिन उसने अपने बैटल पास को सदियों से ओपन नहीं किया था, जिसकी वजह से उसकी बैटरीज डेड पड़ चुकी थी, जिसके लिए मल्टी अभी उसे डांट ही रही होती है। तभी मेडन को एक जॉब रिक्वेस्ट आती है बे कैफे की तरफ से, जो कि अपने कैफे की फिफ्थ एनिवर्सरी के लिए टीम पर्सोना को वहां बैटल के लिए इन्वाइट करना चाहते हैं, जिसके लिए पूरी टीम रेडी भी हो जाती है। लेकिन वो लोग बैटल के लिए सिर्फ मल्टी एंड कोरुसु को ही इन्वाइट करना चाहते हैं, क्योंकि बर्ड अभी ज्यादा पॉपुलर नहीं है, जिससे बर्ड काफी ज्यादा उदास हो जाता है। तो इसलिए मल्टी बर्ड से कहती है कि नहीं, तुम उस इवेंट में बैटल करने जाओगे क्योंकि अब तुम एक प्रो ब्लेडर हो, एंड प्रो ब्लेडर्स के लिए जीतना ही सब कुछ नहीं होता, उन्हें लोगों को अपने कमाल के बैटल्स भी दिखाने पड़ते हैं। एंड इसके रिप्लाई में बर्ड कहता है लेकिन ये सब मैं करूंगा कैसे, तो इसलिए नेक्स्ट सीन में मल्टी अपनी बे मशीन को वहां मंगवा लेती है ताकि वो उस मशीन से बर्ड के लिए एक ऐसा नया बेब्लेड बना सके जो कि बर्ड को हेल्थ साइज से भी ज्यादा सूट करता हो एंड जिस बेब्लेड को बर्ड बिना ज्यादा ट्रेनिंग करे ही प्रॉपरली यूज कर पाए। अब याद रखना हेल्थ साइज हेल्थ साइज ही रहेगा। यहाँ पर एक नया बेब्लेड बनाने की बात हो रही है, जिसका यह भी मतलब है कि बर्ड के पास अब दो बेब्लेड्स हो जाएंगे एंड हर बार सिचुएशन के हिसाब से बर्ड को उन दोनों में से एक बेब्लेड चूज करना होगा, बिल्कुल जैसे मल्टी करती है, क्योंकि कोई भी बेब्लेड परफेक्ट नहीं होता है, हर बेब्लेड के अलग अलग एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस होते हैं। एंड सिंस बे मशीन को सिर्फ एक्सपीरियंस्ड बे क्राफ्टर्स यूज कर सकते हैं जिनके पास इसे यूज करने का प्रॉपर लाइसेंस हो, जो कि उन्हें कई सारे एडवांस लेवल टेस्ट देने के बाद मिलता है, तो इसलिए ये रिवील किया जाता है कि मल्टी भी एक एक्सपीरियंस्ड बे क्राफ्टर है जिसके पास उसका खुद का ओरिजिनल बे क्राफ्टर लाइसेंस भी है। एंड अब मुझे समझ में आ रहा है कि क्यों मल्टी के फैंस उसे वन मैन आर्मी कह रहे थे। एंड फिर इसी सीन में हमें एक हिंट दिया जाता है कि शायद ननायरो मल्टी सुपर रिच हो सकती है, क्योंकि बे मशीन एंड बे क्राफ्टर लाइसेंस को पाने के लिए जो एडवांस लेवल की क्लासेस अटेंड करनी पड़ती हैं उन दोनों की ही कॉस्ट बहुत ज्यादा हाई होती है, जिसके बाद मल्टी बर्ड के लिए नया बेब्लेड बनाने लग जाती है। एंड फिर कुछ कैरेक्टर डेवलपमेंट के बाद रात को जाकर फाइनली मल्टी बर्ड के नए बेब्लेड हेलस्टेन को कंप्लीट कर लेती है, जो कि एक right spin balance type Beyblade होता है। फिर नेक्स्ट सीन में पूरी टीम परसोना बे कैफे पहुंच चुकी होती है एंड वहीं पर दो लोग बर्ड के बारे में बात करना शुरू कर देते हैं, जैसे कि ये बंदा अभी तक एक भी बैटल नहीं जीता है एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो इसलिए मल्टी बर्ड से कहती है कि तुम्हें उन्हें अपना कमाल दिखाना होगा, बट सिंस कोरुसु को भी बैटल करना होता है तो इसलिए वो कोरुसु को मना करके बर्ड से चुपचाप उसका हेल साइड ले लेती है ताकि वो उसके साथ बैटल कर सके। जिसके बाद मल्टी एंड बर्ड का बैटल शुरू हो जाता है एंड पहले तो हेल साइड हेलस्टेन के ऊपर अटैक कर रहा होता है, जिसका हेलस्टेन पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है उसके फाइव राउंड डिफेंसिव ब्लेड्स की वजह से। फिर हेलस्टेन भी अटैक करना शुरू कर देता है अपने बाकी पांच एग्रेसिव ब्लेड से, लेकिन सिंस हेल साइड भी अटैक कर ही रहा होता है तो इसलिए हेलस्टेन का स्टैमिना खत्म होने लग जाता है। एंड इसी मौके का फायदा उठाते हुए मल्टी का हेल साइड हेलस्टेन को इतनी जोर से हिट करता है कि वो रिंग आउट फिनिश होते होते बच जाता है एंड आखिरी में वो इस बैटल को स्पिन फिनिश से हार जाता है। अब भले ही बर्ड इस बैटल को हार गया हो, लेकिन लोगों को उसका ये बैटल काफी अच्छा लगा एंड जो लोग पहले बर्ड पर शक कर रहे थे वही लोग अब बर्ड को उसके यूनिक बैटलिंग स्टाइल के लिए अप्रिशिएट कर रहे हैं। जिसके बाद एपिसोड में ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट होता नहीं है, बस कोरुसु को जमीन पर गिरा हुआ दिखाया जाता है क्योंकि आज वो कोई भी बैटल नहीं कर पाया, जिसके साथ ये एपिसोड एंड हो जाता है। तो चलो अब ब्रेक डाउन कर लेते हैं एपिसोड 10 को। तो एपिसोड शुरू होता है टीम फेलिंग्स की विक्ट्री से, जिसे देखकर वहां पर मौजूद ना के बराबर लोग बिल्कुल भी एक्साइटेड या हाइप नहीं होते हैं। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है टीम फेलिंग्स के बेस स्पॉन्सर माउंटेन रामेन पर एंड यहाँ पर भी ना के बराबर ही लोग होते हैं। एंड इसी वजह से माउंटेन रामेन का ओनर फेलिंग्स के लीडर टकुमी से कहता है कि अब वो उनकी टीम को और आगे स्पॉन्सर नहीं करना चाहता है क्योंकि वो लोग बैटल में बस खुद को डिफेंड करते रहते हैं जब तक उनका अपोनेंट रुक नहीं जाता है एंड इसलिए लोगों को उनका बैटल काफी ज्यादा बोरिंग लगता है, जिसकी वजह से इस रेस्टोरेंट में ज्यादा लोग नहीं आते हैं। लेकिन तभी माउंटेन रामेन के ओनर को एक मैसेज आता है जिसे पढ़ते हुए वो टकुमी से कहता है कि चलो तुम्हें एक लास्ट चांस देता हूं, अगर इस बैटल को तुम कुछ इंटरेस्टिंग करते हुए जीत गए तो हम तुम्हें आगे स्पॉन्सर करते रहेंगे, क्योंकि उनका नेक्स्ट बैटल होता है टीम परसोना से। वहीं कोमाबा सुशी रेस्टोरेंट में कोरुसु काफी खुश हो रहा होता है क्योंकि अब उसे किसी से बैटल करने को मिलेगा। And since team Phalanx versus team Persona का ये मैच एक एलिमिनेशन मैच होगा, यानी कि दोनों टीम्स के प्लेयर्स को तब तक बैटल करना होगा जब तक वो अपोनेंट की टीम के सभी प्लेयर्स को हरा नहीं देते, सो ऑडियंस इस मैच को देखकर बोर ना हो जाए। तो इसलिए टीम परसोना डिसाइड करती है कि वो अपने टीम के सबसे पावरफुल ब्लेडर कोरुसु को पहले भेजेंगे ताकि वो अकेले ही जल्दी से फेलिंग्स के सभी मेंबर्स को हरा सके, जिससे ऑडियंस भी बोर ना हो। Then scene shift होता है टीम फेलिंग्स पर, जो कि अपने नेक्स्ट मैच के लिए ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, लेकिन टकुमी कुछ ज्यादा ही सीरियस होकर ट्रेनिंग कर रहा होता है क्योंकि यही उसकी टीम का लास्ट चांस होता है खुद को प्रूव करने का। फिर नेक्स्ट सीन में जब पूरी टीम परसोना स्टेज की तरफ जा रही होती है तब रास्ते में बर्ड रुक कर टीम फेलिंग्स के leader Takumi and mountain ramen के ओनर का डिस्कशन सुनने लग जाता है, जहां पर वो बंदा टकुमी से कह रहा होता है कि मुझे एक एक्साइटिंग विक्ट्री चाहिए जो कि मेरे रेस्टोरेंट को प्रमोट करे।
ना कि पिछली बार की तरह। उससे अच्छा तो यही रहेगा कि तुम इस बैटल को जानबूझ के किसी शानदार तरीके से हार जाओ, उससे भी मेरे रेस्टोरेंट की अच्छी पब्लिसिटी हो जाएगी। मतलब ये साला कितना मादरचोद इंसान है। जिसके बाद दोनों टीम स्टेज पर आती हैं एंड माउंटेन रामेन का ओनर भी इस मैच को देखने आया होता है। एंड जैसा टीम पर्सोना ने प्लान किया था वो लोग कामिनेक्स को पहले भेजते हैं एंड अभी टीम फेलिंग्स डिसाइड कर ही रही होती है कि कामिनेक्स के ड्रैन सोर्ड से बैटल करने पहले कौन जाएगा। तभी कामिनेक्स अनाउंस कर देता है कि आज वो ड्रैन सोर्ड से नहीं बल्कि अपने नए बेब्लेड ड्रैन डैगर से बैटल करेगा, जिसे मल्टी ने सीक्रेटली बनाया था ताकि वो लोग ऑडियंस को एक सरप्राइज दे सके। वैसे ऑडियंस से बड़ा सरप्राइज तो टीम फेलिंग्स को मिल जाता है क्योंकि उनका प्लान था कि वो जस्ट खुद को डिफेंड करेंगे एंड एक दो एक्सट्रीम डैश अटैक्स के बाद तो ड्रैन सोर्ड का स्टेमिना भी खत्म हो जाएगा। बट सिंस अब कामिनेक्स ड्रैन डैगर का यूज करेगा जिसे हराने के लिए उनके पास कोई भी स्ट्रेटेजी नहीं है, तो इसलिए टकुमी को थोड़ा टाइम एंड ड्रैन डैगर का डाटा मिल सके। फीलिंग्स के बाकी दोनों मेंबर्स डिसाइड करते हैं कि वो लोग कामिनेक्स से बैटल करने पहले जाएंगे, जिन दोनों को कामिनेक्स एक झटके में एलिमिनेट कर देता है। जिसके बाद अब बारी आती है टकुमी की। सो इन दोनों का बैटल शुरू होता है एंड हर बार की तरह टकुमी का प्लान खुद को डिफेंड करने का ही होता है। फिर कामिनेक्स भी हर बार की तरह शुरुआत अपने एक्सट्रीम डैश अटैक से करता है जिसे टकुमी का बेब्लेड झेल जाता है, तो इसलिए कामिनेक्स दूसरा एक्सट्रीम डैश अटैक करता है जिसे वो डबल एक्सट्रीम डैश अटैक भी कहता है। एंड इस अटैक से टकुमी के बे को काफी डैमेज पहुंचा होता है, लेकिन टकुमी यही सोच रहा होता है कि दो दो एक्सट्रीम डैश अटैक के बाद अब तो ड्रैन डैगर में कोई स्टैमिना ही नहीं बचा होगा, बट एक्चुअली ड्रैन डैगर में अभी भी काफी स्टैमिना बचा होता है क्योंकि मल्टी ने उसे डिजाइन ही इस तरीके से किया था ताकि वो मल्टीपल एक्सट्रीम डैश अटैक्स लगातार रो में कर पाए। तो इसलिए कामिनेक्स अब अपना थर्ड एक्सट्रीम डैश अटैक करता है जिसे वो Triple Xtreme DASH अटैक भी कहता है। एंड इस अटैक को टकुमी का भी नहीं झेल पाता है एंड वो रिंग आउट फिनिश हो जाता है, जिससे टकुमी इस बैटल को हार जाता है एंड टीम पर्सोना इस मैच को जीत जाती है। एंड जब टकुमी पीछे मुड़कर देखता है तो माउंटेन रामेन का ओनर वहां से जा चुका होता है, जिसका मतलब माउंटेन रामेन रेस्टोरेंट अब उनकी टीम को स्पॉन्सर नहीं करेगा, जिसका यह भी मतलब है कि टीम फेलिंग्स का पूरा का पूरा प्रो करियर अब खत्म हो चुका है। एंड जब कामिनेक्स टकुमी से कहता है कि तुमने आज अच्छा बैटल किया, अगली बार हम फिर से ऐसा ही बैटल करेंगे, तो टकुमी कहता है मेरे लिए अब कोई अगली बार नहीं है क्योंकि बिना स्पॉन्सर के उनकी टीम को एक्स्ट्रा से बाहर निकाल दिया जाएगा। एंड ये सब देख के बर्ड को भी अच्छा नहीं लग रहा होता है, तो मल्टी उससे कहती है यही प्रो ब्लेडर्स की दुनिया है, जिसके साथ ये एपिसोड एंड हो जाता है। पर्सनली मुझे एपिसोड 10 काफी अच्छा लगा, एपिसोड 9 डिसेंट ही था। बाकी तुम्हें ये दोनों एपिसोड्स एंड मेरा ब्रेकडाउन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। लेकिन अभी अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई है या इस वीडियो से कुछ भी नया जानने को मिला है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही साथ मेरे शॉर्ट्स चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, उसकी लिंक भी तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड अगर तुम्हारा कोई टॉपिक है जिस पे तुम चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊं तो अपने उस टॉपिक को भी कमेंट कर देना, मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द तुम्हारे इस टॉपिक के ऊपर वीडियो लेके आ पाऊं। बट अभी के लिए ऐसी और भी अमेजिंग एंड यूजफुल वीडियोस देखने के लिए मेरे मेन चैनल एंड मेरे एक्स्ट्रा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, तो इसलिए subscribe now. Thanks for watching.